वारिस पठान जी भी वारिस साथ जूटी के हैं संगीत रागी जी भी स्टूडियो में आ गया है उसके पेले जल्डी से अब नफ्वी जी की ओर से कहा गया है कि कॉंग्रेस पार्टी की मानेता रद दिकी जायता है इसी इनको रावाला जी एक एक मिलेड़ी जिस तरह से केर मतलब अलग होता लेकिन मौत का सौधागर में मानता हूँ एक गाली है और सबसे पहले चितर जी इंडिया तोड़ी की फैक्ट चेक अभी आप शूरू करवाई है सबसे पहले मौत का सौधागर ये शब कॉंग्रेस के लिए माननिया कुज्रात के मुख्यमंत्री श्री नर शीक है अभी रावन पर ही रहते हैं आप कह रहे हैं कि 2002 में उस समय के लिए नरेंद्र मोधी ने बोला था तो 2007 को नरेंद्र मोधी के खलाब चुनाबी कामरतार के लिए सोने अपांदी ने बोल लिया था तर बदजुबानी होती है उसको किसी में तरीके से डिफेंड नही रही सभी एक दूसरे को इस मामले में पीछे छोड़ देना चाहते हैं देखिए चितरा जी हम डेमोकरसी में रहते हैं डेमोकरसी की खुपसूरती है एगरी टू डिसगरी आइडियोलोजिकल डिफरेंसिस हो सकते हैं मेरे शायद शुकला जी के अगेंस्ट होंगे तैसीन स होगा मगर आइडियोलोजिकल डिफरेंसिस के अंदर आप मद भेत रख सकते हो मन भेत नहीं रख सकते हैं यहाँ पर देखा यह जा रहा है काफी सालों से हम देख रहे हैं कि आप एक दुश्मनी जैसी लड़ाई हो गई है खास तो जब से बीजेपी सत्ता में आ गई है त जब हम वो लोग है जिन्होंने देश के आजादी के लिए अपनी जाने गवा दी देश आजाद हुआ यह आरेसेस वाले तो थे भी नहीं ना यह तो बावन साल तक तो हमारा तिरंगे का भी अपमान कर रहे थे फिर भी हमको हर दिन पूछा जाता है नेश्टनलिजम पेट अपमारोपार्लामेंड ने मुसलिम MP को गालियां देना शुरू कर दिया शिर्फ गालियां उन्हीं को नहीं दी पूरी मुसलिम समाच को गाली दी गई है और वहीं पर दो पुर्वा मंत्री पीछे बैट कर हस रहे तो इससे अभधर भाशचा इससे अभधर गाली क्या हो स तो अगर सरकार खुद चाहेगी कि इस तरह की भाशा का प्रयोग हो, इस तरह की आपस में रंजीशे हो, इस तरह की आपस में मन के अंदर एक दूसरे के खिलाफ जहर बरा जाए, तो एक आम नागरी क्या करेगा, सरकार अगर चाहे तो रोक सकती है, वगर सरकार का एजेंडा यह बन गया है, क्योंकि में मुद्दा और में एजेंडा से तो सरकार भटक चुकी है, आज अगर मैं भाज़पा के परवक्ता को सवाल पुछ रूगा के 15 लाक मेरे अकाउंट में कब आएंगे, जवाब नहीं है, दो क्रोड युवाओं को रोजगार देना था, कब भी ल प्रदान मंतरी को नीच कहे, तो कई बार उसका प्रतिउत्तर उस तरह की भाशन दिया है, हाला कि भी नहीं दिया जाना चाहिए. दूसरी बात, सुतंतरता संग्राम के बारे में, श्रीमान वारिस पठान कह रहे हैं, कि RSS के लोग नीतरे भाई, OVC के पूरवज जो है, रजाकार थे, और उन रजाकारों ने हिंदू महिलाओं के साथ बलातकार किया, अंग्रेजों के तलवे चाट रहते निजाम, और न जबास बीले रहा, सुनिए, जबादाने को ले करें चौचा का रहें के लिए बैठें हुझे वारिस पठाने के बात बीजिए, अब ज़्दी से प्रेंशुकला जी बात पूरी हो जाए बोलिए बोलिए आप मुझे बताईए सिर्फ सिर्फ 15 मिनिट का समय सिर्फ 15 मिनिट का समय दे दीजिए हम सारे हिंदूओं को निपट लेंगे पुली सटा दीजिए यह वारिस पठान कहते हैं यह नफरत के वाकिय है हिंदूओं का नर्संगार करने की साथ करेंगे वारिस पठान जी बोलिए बोलिए जी जवाब सुनिए अभी इन्होंने का रजाकार को सुनिए शुकला जी जो रजाकार थे वो चले गए और जो वफादार थे वो रहे गए यहां पर और वारिस पठान आपके चैनल पर बेढ़े बीजेपी वालों की आँखों में आके डालके इनको बार अपड़ जवाब पर भाते हैं आप लेंगे आपने शुरूरी जिए आपने आपने शुरूरी किया रजाकार रभ उस पर जबाब भी सुनिए फ्ल पेंट पर आगया है प्लीज वारिष पढ़ानी पर यहां डिसकुशन हो रहा है और जो लोग प्रवक्ता बंकर आयो है वह इतनी बजुबानी कर रहे हैं सर प्लीज यह नहीं नहीं बोलने पर बिल्कुल नहीं आएंगे आप वारिष पढ़ान साब बोलने के लिए आप अपने MIMP रैली पर दोनों की आवाज डाउन कीजें संगीत रागी जी आपकी पास आते हुए प्लीज यह तरीका ठीक नहीं है प्रवक्ता यहां पर आये हैं 1945 का एक पोस्टर काटून की तस्वीर जारी करते वे कहा गया है कि सावरकर के निशाने पर तब भी गांधी है और BJP RSS के निशाने पर आज भी गांधी हैं रावर्ण माला पोस्टर जारी करने की क्या जूरत थी देखे पहली बात तो कि जो महात्मा गांधी है उनकी तुलना आप कम से कम इस गांधी से तो बिलकुल ही मत किये और वो समय एक आइडिलोजिकल लड़ाई थी वो एक आप सोचिए कि 4 मई 1940 को गांधी लिखते हैं हरजन में लिखते हैं कि एक मुस्लिम रूल विज ऑल्वे इसी इस्तिती में सावर कर उनके क्रिटिसिजम के लिए खड़े होते हैं और जो वाजिब भी है यह गांधी की उखती है चार मई 1940 को हरिजन में गांधी लेखते हैं कि भारत के अंदर एक मुस्लिम रूल मुझे प्रिफरेबल है ब्रिटिस रूल से ऐसी इस्तिती में निसाने पर होंगे गांधी जी अंबेटकर के निसाने पर भी थे गांधी जी कामनिस्टों के भी निसाने पर थे गांधी जी तो सब के निसाने पर थे उस गांधी की तुलना इस गांधी से तो बिलकुल ही मत कीजिए प्रही बात दूसरी बात जितनी गाली गलोज की भास एक चुने हुए मुख्य मंत्री और एक चुने हुए प्रधान मंत्री के खिलाफ इस देश में हुआ है मुझे नहीं लगता है आपके पत्रकारिता जगत में भी इस देश का बौधिक वर्ग ने भी जितनी गाली गलोज की भासा नरेंद्र मोधी के लिए मुझे नहीं इतिह मैं कम से कम 40 साल से भारत की राजनीती को पढ़ रहा हूँ, 32 साल, 33 साल तो पढ़ाते हुए हो गया है, मुझे नहीं लगता है कि कोई एक भी ऐसा नेता हो जिसके खिलाब इतनी गाली गलोज की भासा की गई हो, आप प्रधान मंत्री के लिए चौकिदार चोर हैं, इस स्पीच यहां पर आया है, जिसको कॉंग्रिस पार्टी ने उसे समर्थन किया है, मैं कहता हूँ कि यह मैं तहसीन सी बात से बिल्कुल सामत हूँ, यह आप गाली गलोज की भासा कप करते हैं, जब आपके पास तर्ख नहीं होते हैं, तत्य नहीं होते हैं, अभी आपने दे सब्सक्राइब। पाकिस्तान परास्तु थे यह सच्चा ही है वो अपनी मजबूरी से आ रहे हैं इसने वारिश पढ़ार अपनी जाग करने देखना है वर्तमान में रहना है राज़नीती इस वग्द सिर्पर है दो तीन रज्यों के और वहाँ पर जिस तरह की बजुबानी सामने आ रही है उस पर इतना इतिहास में नहीं जाते हैं तारिक एहमद लारी जी लेकिन संगीत रागी ने जो सबाल उठाया एक चुनेवे मुख्यमंतरी नरेंदर मोदी की ही बात कर रहे थे वो और उसकी बात प्रदान मंतरी उनके खलाफ अब शब्दों का जितना इस्तमाल किया गया है व सब को दी जा रही है रोद सवरे उठते हैं तो नहरी जी देना चालू करते हैं और रात में प्रता मैं तब-त अब गाली है को नई चीज तो हो नहीं रहाइं अभाएं दूसरी बात यह है जोटायलोग बाजी है और जो चल stored है बेवाक बेढा का रग्रती मेरी हो पिरी म मोängtगा हम जो अपनी गलती भी मानता हूं कि हम लोग भी गलती कियों ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है कर आध्यादम की घलती का हूं गा कि थीछे ट्रॉंगए बोल चुकी हैं। बेसिकली बीजेपी इस फॉलोइंग कॉंग्रेस फुट इस जो कॉंग्रेस ने किया है वही आज काट रही है ऐसा नहीं है कि नहीं काट रही है यह बज़वानी आज के दौड़तनी जमाने से चल रही है आज बढ़ गई है आज बढ़ गई है आपको आपको कोई गाली दे है तो आपको बहुत बुरा लगता है लेकिन आप अपने मूँ से जिसको चाहे वो अब शब्द बोल दे कोई फर्क नहीं पड़ता क्यूंकि आप प्रधानमंत्री है नहीं, आप प्रधान मंतरी का पद ज़रूर है, आप खुद प्रधान मंतरी नहीं है, पद पर बैठा है वह आप, उसका लिहाज करना चाहिए कि आप किस पद पर बैठा है, क्या यह बहुत अच्छा था कि लोग रेंगोट पहले के नहाते हैं, जो पद पर बैठा है, वही तो प्रधानमंत्री हुआ यह तो नहीं ही परिभाश करना है यहां कैसे बिल्कुल देखना चाहिए मैंने फिर वही आपसे कहा कि प्रधानमंत्री पद पे कौन व्यक्ति बैठा है वो भी देखना परता है सब चीज़ देखने परती है यह प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री को अलग देखा जाए और जो व्यक्ति अलग देखा जाए ऐसा कहा हो सकता है एक सिक्के के दोनों पहलू होते हैं दोनों एक बार उनकी बात हो जाए तो कलकता में ममतब एनरजी जी थी तो उनको ओ दीदी ओ, दीदी करके बात करना बहुत अच्छा था, एक प्रधानमंतरी के पद पर पैटे हुए व्यक्तिक ने, एक प्रेजेंट चीवनिस्टर के बारे में जिस हिसाब से बात कही वो बहुत अच्छी बात थी, आपने खुद अपने पद की गरीमा ना सभालते हुआ, आपने अपनी गरीमत गिराई है